जॉब निकालने वाले विभाग का नाम है एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय। पदों का विवरण इस प्रकार से है। टी जी टी टीचर किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी स्ट्रीम में स्नातक की डिग्री। उम्मीदवार को डिग्री पाठ्यक्रम के सभी तीन वर्षों में अपेक्षित विषयों का अध्ययन करना चाहिए। आयु अधिकतम पैंतीस वर्ष। नेक्स्ट, छात्रावास वार्डन पुरुष, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी स्ट्रीम में स्नातक की डिग्री, आयु अधिकतम पैंतीस वर्ष। नेक्स्ट, छात्रावास वार्डन महिला, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी स्ट्रीम में स्नातक की डिग्री, आयु अधिकतम पैंतीस वर्ष। Fees general O B C E W S T G T पंद्रह सौ, general O B C E W S hostel warden एक हजार, S C S T P H शून्य। अंतिम तिथि अठारह अगस्त दो हज़ार तेईस। जॉब निकालने वाले विभाग का नाम है Broadcast Engineering Consultants Indian Limited. Post का नाम है फील्ड असिस्टेंट। किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी स्ट्रीम में स्नातक की डिग्री, कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए, हिंदी भाषा पर मजबूत पकड़ होनी चाहिए, दिल्ली एन सी आर का निवासी हो। एज इक्कीस तीस वर्ष, जनरल ओ बी सी आठ सौ पचासी रुपए, S C S T E W S P H पाँच सौ इकतीस, सभी महिलाएं आठ सौ पचासी रुपए। अंतिम तिथि बीस जुलाई दो हज़ार तेईस। राजस्थान डी ई एल एड प्रवेश फॉर्म अधिसूचना जारी की गई है। जो छात्र किसी भी डी ई एल ई डी सामान्य संस्कृत पाठ्यक्रम में प्रवेश लेना चाहते हैं वे दस जुलाई दो हज़ार तेईस से तीस जुलाई दो हज़ार तेईस तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। Nuclear Power Corporation of India Limited N P C I L को ट्रेड अप्रेंटिस N P C I L भर्ती दो हज़ार तेईस के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र के लिए आमंत्रित किया जाता है। Turner, machinist, electrician, electronic, mechanic, C O P A, welder. किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं हाई स्कूल परीक्षा उत्तीर्ण और संबंधित ट्रेड में I T I, उम्र चौदह चौबीस वर्ष, फीस शून्य, अंतिम तिथि ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस। जॉब निकालने वाले विभाग का नाम है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जे एस एस सी, झारखंड मैट्रिक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा जे एम एल सी सी भर्ती दो हज़ार तेईस के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित है।
पदों का विवरण इस प्रकार से है। कीट पालन एवं संबद्ध उद्योग विभाग भारत में किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कक्षा टेनवीं उत्तीर्ण सेरिकल्चर सिल्क में वन साल का सर्टिफिकेट या सेरिकल्चर टेक्सटाइल में ten plus two professional course. कुशल कारीगर एवं समकक्ष पद उद्योग विभाग भारत में किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कक्षा टेनवीं उत्तीर्ण हस्तशिल्प वन वर्ष का सर्टिफिकेट कोर्स और टू वर्ष का अनुभव, एज अठारह थर्टी फाइव वर्ष, fees general O B C W S one hundred S C S T fifty, last date तीन अगस्त दो हज़ार तेईस। जॉब निकालने वाले विभाग का नाम है झारखंड नगरपालिका सेवा संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा। पदों का विवरण इस प्रकार से है। Garden superintendent bachelor degree in agriculture, veterinary officer bachelor degree in veterinary science, sanitary and food inspector P G diploma in water sanitation and hygiene, sanitary supervisor P G diploma in sanitary inspector, राजस्व निरीक्षक bachelor degree in commerce, law assistant L L B. आयु अठारह पच्चीस वर्ष, fees general O B C E W S एक सौ एस सी एस टी पचास, अंतिम तिथि सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस। जॉब निकालने वाले विभाग का नाम है भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण। पदों का विवरण इस प्रकार से है। Junior assistant office, senior assistant accounts, junior executive common cadre, junior executive finance, junior executive fire service, junior executive law. किसी भी स्ट्रीम में बैचलर डिग्री, अधिकतम आयु सत्ताईस से तीस वर्ष, फीस जीरो से एक हजार, अंतिम तिथि चार सितंबर दो हज़ार तेईस। कर्मचारी चयन आयोग एस एस सी ने इक्कीस जुलाई दो हज़ार तेईस को केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल सी ए पी एफ उप निरीक्षक और दिल्ली पुलिस उप निरीक्षक एस आई की भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की। S S C C P O दो हज़ार तेईस अधिसूचना पी डी एफ यहां दी गई है। योग्य उम्मीदवार S S C C P O दो हज़ार तेईस के लिए बाईस जुलाई दो हज़ार तेईस से वेबसाइट से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। पद का नाम है दिल्ली पुलिस और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल परीक्षा में उप निरीक्षक, Sub Inspector in Delhi Police and Central Armed Police Forces examination. Form भरे जाएंगे बाईस जुलाई दो हज़ार तेईस से पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस तक।
महिला और पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं। दिल्ली पुलिस की भर्ती में सिर्फ दिल्ली पुलिस में काम कर रहे डिपार्टमेंटल कांस्टेबलों, हेड कांस्टेबलों और सहायक उप निरीक्षकों तीन वर्ष की सेवा होनी चाहिए और एज तीस से तैंतीस तक होगी। वो भी साधारण कैंडिडेट की तरह फॉर्म भर सकते हैं। साधारण कैंडिडेट के लिए आयु बीस से पच्चीस तक होगी। क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट, स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। पुरुष उम्मीदवारों के लिए दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर के पद के लिए केवल पुरुष उम्मीदवारों के पास एल एम वी के लिए वैध ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। मोटरसाइकिल और कार सब इंस्पेक्टर के पद के लिए पात्र होने के लिए P and M T Delhi police में पुरुष अभ्यर्थियों के पास वैध ड्राइविंग नहीं है। एल एम वी, मोटरसाइकिल और कार के लिए लाइसेंस केवल सी ए पी एफ में सब इंस्पेक्टर के पद के लिए पात्र होंगे। फॉर्म दे शुल्क एक सौ केवल एक सौ रुपए होगा। आवेदन पत्र में सुधार के लिए विंडो सोलह आठ ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से सत्रह आठ ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक ओपन होगा। पहली बार सुधार की फीस दो सौ होगी और दूसरी बार पाँच सौ, इसलिए पहली बार ही सही फॉर्म भरने की कोशिश करें। पेपर वन और पेपर दो में प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक तिहाई अंक के बराबर नेगेटिव मार्किंग होगी, इसलिए अभ्यर्थियों को उत्तर देते समय इसे ध्यान में रखने की सलाह दी जाती है। लास्ट डेट पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस।